बिसमिल्लारभ्माद रहीं असलाम अलेकूम बेज्टोंग्स बाइने में इस मुझी रह्मत आया वियर कुप्यूटर टीचर तोडे विडिसक्ष प्रोग्राम इंबर 6 आज हमने प्रोग्राम इंबर 6 को डिसक्ष करना है इसे प्रिवेस पाइप प्रोग्राम आंग वान फा अब जैसे को किसके अंदर फारण आई कि हैं तो इसमेरे वह देखते हैं पर पर पार प्रोग्राम हिद्व पर चोगते हैं, फस्ट ओफार हमारे पास लाइन नमबर 10 हैं, CLS जिस तरह से आपको पता है कि इस इंड़ के बेसिक के अंदर हार लाइन डैक लाइन नमबर होता है और फर्स टाइन का लाइन डैन होता है और इसी तरह 10-10 के इजाफे से जो है लाइन नमबर जी है वो इंक्रीज हो देगा उसके बाद CLS के है प्रीवेस आफ़ूट को क्लेर करने के लिए CLS यह हम हर प्रोग्राम के अंदर लिखते हैं ताके यूजर जो है उसको वो कंफिजन से बच सके के प्रीवेस आफ़ूट जो है स्क्रीम के ओपर वो क्लेर हो जाए और जो निव आउपूट है वो मैंशन हो जाए इसके ओपर डिस्प्ले हो जाए करना उसके पार लाइंप ट्रुमटी वे सी वाल ठीव होगा है वाल हाइट के अंदर हमने करवर्ण करना है तो उसके लिए आप यहाँ वाल एकस य या जी या एडी बेसी कोई भी मैशिक्त ले सकते हैं लेकिन हम वैलियूपल वही देंगे जो के मर्स से प्लेटेड होगे। जिस तरह सेल्सियर से है तो उसके लिए मैंने C वैलियूपल ले दिया और जो फार्म हाई उसके लिए है। अब हमने इनको जो किया C को भी F को भी क्यूंकि सब्सक्राइब मेमरी के अंदर जो हमारे गालियूपल वैलियूस पढ़ी होती है। उनको रेस करने के लिए ताकि जो C और F जो वैलियूपल है इनका जो रिजल्ट है वह हमारे पास एक वैलियूपल हम हासित कर सकें। और इसलिए हमने इनको जीरो के को कर दिया ताकि प्रियूस को बैलियूस पुरिए नगी के अंदर जो गालियूस पर होती है वो रिजल्ट होती है। जाए होई है statement के दोनों तरव तो mean यह वही जो statement है जिए as a डिस्प्रिंट होगी के इंटर तंप्रेचर इंसल्सियस यह उसर के लिए डिश्प्लेचर होगी ताकि युजर जो है वो celsius का जो तंप्रेचर है celsius के अंदर जो यहां पर क्या करें इंटर देंगी। और जब user इंटर करेगा तो variable को assign हो जाएगा कौन चानल variable को C जो के हमने यहाँ पर variable C लिया हुआ था जिसको हमने 0 equal प्रिया हुआ है तो यहाँ पर जब user Celsius के अंतर temperature को इंटर करेगा तो वो assign हो जाएगा variable C को नेक्स चलते हैं अभी लाइन पर जहां देखे लाइन नबर 40 F equal to C multiply 9 by 5 plus 32 अब देखे हमें Celsius को फार नाइन दी अंदर convert करना था using formula statement से हमें बना चाल रहा है कि फार्मूला के इस्तमाल करते हुए अब फार्मूला क्या है अब देखें फार है का फार्मूला Celsius multiplied 9 by 5 और plus 32 Celsius तो temperature जिसर की तरफ से इंटर किया जाएगा यहां पर रो रही हो आएगी वो multiply हो जाएगी किसे 9 by 5 से जो answer आएगा उसमें 32 जो हो प्लस हो जाएगा अब तो याद होगा कि हमने लक्षर के अंदर operator residence पढ़ा था कि प्रोग्राम में के अंदर सबसे ज्यादा priority जो है वो किन operators को दी जाती है जिस तरह से प्लस माइनस multiplication और division है तो यहां पर कि देखें लेकिन multiplication और addition का तरह सिंपल है operator जो हो रहे हैं तो ज्यादा priority किसकी है यहां पर multiplication ही है तो इसी लिए Celsius चर्व मंटिप्लाई होगा पहले 9 by 5 से और उसके बार उसके अंदर 32 एरस होगा लेकिन यहां पर हमारे पास और operator भी यूस हो रहे है है division का 9 by 5 लेकिन multiplication से ज्यादा जो priority है हमारे मास वो इसकी है वो division की है first of our 9 जो है वो 5 और divide होगा उसका जो answer आएगा वो multiple होगा किसे Celsius जो हम temperature इंटर करेंगे यूजर इंटर करेंगा उससे और पिर उसके बाद उसमें 32 जो है वो एड हो जाएगा इसमें त्री जो है operator यूज हो रहे हैं हमारे स्वाड़ा के अंतर तो प्रोग्राम जो है प्रोग्रामिक लैंगिज के अंदर वो operator president को देखते हुए operator की priority को देखते हुए जो है वो इसको हाल करेगा उसके बाद जब यह divide होके Celsius से multiply होगा और इसके अंतर प्लस 32 हो जाएगा जो हमारे पास भी एक value जो है वो एक value मिलेगी उसको वो assign कर देगा किसको F को जो भी हमने फार रहा है जहां statement के अंदर लिखा हुआ है कि Celsius को फार नाइट के अंदर convert करना है तो यह है लेकिन जो answer आएगा वो कोई एक value होगी और वो assign हो जाएगी इसको F को mean Fahrenheit को जो के हम प्रोग्राम के अंदर करना चाह रहे थे, Fahrenheit के अंदर हमसे convert करना चाह रहे थे अब next line में देखते है, line number 50, print temperature in Fahrenheit equal to F अब इसमें क्या है, हमने print statement को यूज किया, print statement को हम यूज करते हैं प्रोग्राम को output को display करने के लिए और temperature in Fahrenheit को हमने दोना तरफ inverted को पास लगाने है, mean temperature in Fahrenheit जो है यह as a piece print होगा और यह जो F है, mean Fahrenheit यह जहाँ पार F का answer था वो इस F की जगा पर यहां display हो जाएगा, show हो जाएगा क्योंकि यहां पर हमें एक value जो है, वो assign भी है F को तो F के अंदर जो value पड़ी होगी, इस F की जगा पर वो ही value जो हमें मिलेगी, यहां पर display होगी तो इस प्रोग्राम के अंदर हमने क्या किया, सैट्स्स को फानाइट के अंदर convert किया, जो के इस पारगुले के तहर वो इस statement के जरीए हमने क्या किया, उसकी जो output थी उसको हमने display किया, अब इसके अंदर यहां तंचना मारा के प्रोग्राम जो है, वो complete हो गया है, आज के topic क के हमाले से अगर कोई concern आपको clear नहीं हुआ, तो आप मुझसे contact कर सकते हैं, thank you.